पुस्तकालय कृष्ण भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व अध्याय 56 स्यामंतक ज्वेल की कहानी। द्वारका धाम के अधिकार क्षेत्र में सत्राजित नाम का एक राजा था। वह सूर्य देव के बहुत बड़े भक्त थे, जिन्होंने उन्हें स्यमंतक नामक एक रत्न का वरदान दिया था। इस स्यामंतक रत्न के कारण राजा सत्राजित और यदु वंश के बीच गलतफहमी हो गई थी। बाद में मामला शांत हुआ जब सत्राजित ने स्वेच्छा से अपनी बेटी सत्यभामा को स्यामंतक रत्न के साथ कृष्ण को अर्पित किया। न केवल सत्यभामा बल्कि जाम्बवान की पुत्री जाम्बवती का भी स्यामंतक रत्न के कारण कृष्ण से विवाह हुआ था। ये दोनों विवाह प्रद्युम्न के प्रकट होने से पहले हुए थे, जिसका वर्णन पिछले अध्याय में किया गया है। कैसे राजा सत्राजित ने यदु वंश को नाराज किया और कैसे बाद में होश में आया और अपनी बेटी और स्यामंतक रत्न कृष्ण को अर्पित किया, इसका वर्णन इस प्रकार है। चूंकि वे सूर्य देव के बहुत बड़े भक्त थे, इसलिए राजा सत्राजित धीरे धीरे उनके साथ एक बहुत ही मैत्रीपूर्ण संबंध में आ गए। सूर्य देव उससे प्रसन्न हुए और उन्हें स्यामंतक नामक एक असाधारण रत्न दिया। सत्राजित ने जब इस रत्न को अपने गले में एक लॉकेट में पहना, तो वे बिल्कुल एक नकली सूर्य देवता के रूप में प्रकट हुए। इस रत्न को पहनकर वह द्वारका शहर में प्रवेश किया और लोगों ने सोचा कि सूर्य भगवान कृष्ण को देखने के लिए शहर में आए हैं। वे जानते थे कि कृष्ण भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व के रूप में कभी कभी देवताओं द्वारा दौरा किया जाता था, इसलिए जब सत्राजित द्वारका शहर का दौरा कर रहे थे तो कृष्ण को छोड़कर सभी निवासियों ने उन्हें स्वयं सूर्य देवता मान लिया। यद्यपि राजा सत्राजित सभी को ज्ञात थे, लेकिन स्यामंतक रत्न के तेजोमय तेज के कारण उन्हें पहचाना नहीं जा सका। सत्राजित को सूर्य देवता समझकर द्वारका के कुछ महत्वपूर्ण नागरिक तुरंत कृष्ण के पास गए और उन्हें सूचित किया कि सूर्य देव उन्हें देखने के लिए आए हैं। उस समय कृष्ण शतरंज खेल रहे थे। द्वारका के महत्वपूर्ण निवासियों में से एक ने इस प्रकार कहा, मेरे प्रिय भगवान नारायण, आप भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व हैं। नारायण या विष्णु के रूप में आपके पूर्ण भाग में आपके चार हाथ विभिन्न प्रतीकों के साथ हैं, शंख, डिस्क, क्लब और कमल का फूल। आप वास्तव में सब कुछ के मालिक हैं, लेकिन भगवान नारायण के सर्वोच्च व्यक्तित्व होने के बावजूद आप यशोदा माता के बच्चे के रूप में कार्य करने के लिए वृंदावन में उतरे, जो कभी कभी आपको अपनी रस्सियों से बांधते थे और आप मनाया जाता है, इसलिए दामोदर नाम से कि भगवान कृष्ण भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व हैं। नारायण, जैसा कि द्वारका के नागरिकों द्वारा स्वीकार किया गया था, बाद में महान मायावादी दार्शनिक नेता शंकराचार्य द्वारा पुष्टि की गई थी। भगवान को अवैयक्तिक रूप में स्वीकार करके उन्होंने भगवान के व्यक्तिगत रूप को अस्वीकार नहीं किया। इस भौतिक दुनिया में जो कुछ भी रूप है वह सृजन, रखरखाव और विनाश के अधीन है, लेकिन क्योंकि भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व नारायण के पास इन सीमाओं के अधीन भौतिक रूप नहीं है, शंकराचार्य कम बुद्धिमान पुरुषों को समझाने के लिए जो कृष्ण को अपने पास ले जाते हैं, एक साधारण इंसान बनो, ने कहा कि भगवान अवैयक्तिक है। इस अवैयक्तिकता का अर्थ है कि वह इस भौतिक स्थिति का व्यक्ति नहीं है।
वह एक भौतिक शरीर के बिना एक पालौकिक व्यक्तित्व है। द्वारका के नागरिकों ने भगवान कृष्ण को न केवल दामोदर के रूप में बल्कि गोविंदा के रूप में भी संबोधित किया, जो इंगित करता है कि कृष्ण गायों और बछड़ों के प्रति बहुत स्नेही हैं, और केवल कृष्ण के साथ अपने घनिष्ठ संबंध का उल्लेख करने के लिए उन्होंने उन्हें यदुनंदन के रूप में संबोधित किया, क्योंकि वे यदु वंश में वासुदेव के पुत्र के रूप में पैदा हुए थे। द्वारका के नागरिकों ने कृष्ण को पूरे ब्रह्मांड के सर्वोच्च स्वामी के रूप में संबोधित करते हुए निष्कर्ष निकाला। उन्होंने द्वारका के नागरिक होने पर गर्व करते हुए कई अलग अलग तरीकों से कृष्ण को संबोधित किया, जो प्रतिदिन कृष्ण को देख सकते थे। जब सत्राजीत द्वारका शहर का दौरा कर रहे थे, तो नागरिकों को यह सोचकर बहुत गर्व हुआ कि यद्यपि कृष्ण द्वारका में एक सामान्य इंसान की तरह रह रहे थे, देवता उन्हें देखने आ रहे थे। इस प्रकार उन्होंने भगवान कृष्ण को सूचित किया कि सूर्य देव अपने तेज शारीरिक तेज के साथ उन्हें देखने आ रहे हैं। द्वारका के नागरिकों ने पुष्टि की कि सूर्य देव का द्वारका में आना बहुत अद्भुत नहीं था, क्योंकि पूरे ब्रह्मांड में लोग जो भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व की खोज कर रहे थे, वे जानते थे कि वह यदु वंश में प्रकट हुए थे और द्वारका में रह रहे थे, उस परिवार के सदस्य। इस प्रकार नागरिकों ने इस अवसर पर अपनी खुशी व्यक्त की। अपने नागरिकों के बयानों को सुनकर भगवान के सर्वव्यापी व्यक्तित्व कृष्ण बस मुस्कुराए। द्वारका के नागरिकों से प्रसन्न होकर कृष्ण ने उन्हें सूचित किया कि जिस व्यक्ति को उन्होंने सूर्य देवता के रूप में वर्णित किया है, वह वास्तव में राजा सत्राजित था, जो सूर्य देव से प्राप्त बहुमूल्य रत्न के रूप में अपनी ऐश्वर्य दिखाने के लिए द्वारका शहर आया था। सत्राजीत हालांकि कृष्ण को देखने नहीं आए, इसके बजाय वह स्यामंतक रत्न से अभिभूत था। उन्होंने इस उद्देश्य के लिए लगे ब्राह्मणों द्वारा पूजा करने के लिए एक मंदिर में मणि स्थापित की। यह एक भौतिक वस्तु की पूजा करने वाले कम बुद्धिमान व्यक्ति का एक उदाहरण है। भगवद गीता में कहा गया है कि कम बुद्धिमान व्यक्ति अपने फलदायी कार्यों से तत्काल परिणाम प्राप्त करने के लिए इस ब्रह्मांड के भीतर बनाए गए देवताओं की पूजा करते हैं। भौतिकवादी शब्द का अर्थ इस भौतिक संसार के भीतर इंद्रियों की संतुष्टि से संबंधित है। हालांकि बाद में कृष्ण ने इस स्यामंतक रत्न के लिए कहा, राजा सत्राजित ने इसे नहीं दिया, इसके विपरीत उन्होंने पूजा के अपने उद्देश्यों के लिए गहना स्थापित किया। और उस रत्न की पूजा कौन नहीं करेगा? स्यामंतक रत्न इतना शक्तिशाली था कि प्रतिदिन बड़ी मात्रा में सोना उत्पन्न करता था। सोने की एक मात्रा को भार नामक माप से गिना जाता है। वैदिक सूत्रों के अनुसार एक भार लगभग 21 पाउंड के बराबर होता है और एक टीला लगभग 82 पाउंड के बराबर होता है। गहना प्रतिदिन लगभग 170 पाउंड सोने का उत्पादन कर रहा था। इसके अलावा वैदिक साहित्य से यह पता चलता है कि दुनिया के जिस भी हिस्से में इस रत्न की पूजा की जाती थी, वहां अकाल की कोई संभावना नहीं थी, और जहां कहीं भी रत्न मौजूद था, वहां किसी भी अशुभ चीज की संभावना नहीं थी, जैसे कि महामारी। भगवान कृष्ण दुनिया को सिखाना चाहते थे कि देश के शासक प्रमुख को हर चीज में से सर्वश्रेष्ठ की पेशकश की जानी चाहिए। राजा उग्रसेन कई राजवंशों के अधिपति थे और कृष्ण के दादा थे, इसलिए कृष्ण ने सत्रजित से राजा उग्रसेन को स्यामंतक रत्न पेश करने के लिए कहा। कृष्ण ने विनती की कि राजा को सबसे अच्छा अर्पित किया जाना चाहिए, लेकिन सत्राजीत देवताओं का उपासक होने के कारण बहुत अधिक भौतिकवादी हो गया था और कृष्ण के अनुरोध को स्वीकार करने के बजाय प्रतिदिन 170 पाउंड सोना प्राप्त करने के लिए गहना की पूजा करना बेहतर समझा।
भौतिकवादी व्यक्ति जो इतनी बड़ी मात्रा में सोना प्राप्त कर सकते हैं, उन्हें कृष्ण भावनामृत में कोई दिलचस्पी नहीं है। कभी कभी इसलिए विशेष कृपा दिखाने के लिए कृष्ण भौतिकवादी धन के महान संचय को छीन लेते हैं और इस प्रकार एक महान भक्त बनाते हैं। लेकिन सत्राजीत ने कृष्ण के आदेश का पालन करने से इनकार कर दिया और गहना नहीं दिया। इस घटना के बाद सत्राजीत के छोटे भाई ने परिवार के ऐश्वर्य को प्रदर्शित करने के लिए गहना लिया, उसे अपने गले में डाल लिया और अपने भौतिक ऐश्वर्य का प्रदर्शन करते हुए घोड़े पर सवार होकर जंगल में चला गया। जब सत्रजीत का भाई, जो प्रसेन के नाम से जाना जाता था, जंगल में इधर उधर घूम रहा था, एक बड़े शेर ने उस पर हमला किया, उसे और जिस घोड़े पर वह सवार था, दोनों को मार डाला और गहना को अपनी गुफा में ले गया। इसका समाचार भालुओं के राजा जाम्बवान को मिला, जिन्होंने उस सिंह को गुफा में मारकर गहना ले लिया। जाम्बवान भगवान रामचंद्र के समय से ही भगवान के बहुत बड़े भक्त थे, इसलिए उन्होंने उस मूल्यवान रत्न को नहीं लिया जिसकी उन्हें बहुत आवश्यकता थी। उसने अपने छोटे बेटे को खिलौने के रूप में खेलने के लिए दिया। नगर में जब सत्राजीत का छोटा भाई प्रसेन मणि लेकर वन से नहीं लौटा तो सत्राजीत बहुत परेशान हो गया। उसे नहीं पता था कि उसके भाई को शेर ने मारा था और शेर को जाम्बवान ने मारा था। उन्होंने इसके बजाय सोचा कि क्योंकि कृष्ण को वह रत्न चाहिए था जो उन्हें नहीं दिया गया था, इसलिए कृष्ण ने प्रसेन से गहना ले लिया होगा और उसे मार डाला होगा। यह विचार एक अफवाह में बदल गया, जिसे सत्राजीत ने द्वारका के हर हिस्से में फैला दिया। झूठी अफवाह कि कृष्ण ने प्रसेन को मार डाला और गहना छीन लिया, जंगल की आग की तरह हर जगह फैल गया। कृष्ण को इस तरह बदनाम होना पसंद नहीं था और इसलिए उन्होंने फैसला किया कि वे जंगल में जाएंगे और स्यमंतक रत्न को खोजेंगे। अपने साथ द्वारका के कुछ महत्वपूर्ण निवासियों को लेकर कृष्ण सत्राजित के भाई प्रसेन की खोज करने गए और उसे शेर द्वारा मारा गया पाया। उसी समय कृष्ण को जाम्बवान द्वारा मारे गए शेर को भी मिला, जिसे आमतौर पर शुक कहा जाता है। यह पाया गया कि सिंह को बिना किसी हथियार की सहायता के कृष्ण के हाथ से मार दिया गया था। कृष्ण और द्वारका के नागरिकों को तब जंगल में एक महान सुरंग मिली, जिसे कृष्ण के घर का मार्ग कहा जाता है। कृष्ण जानते थे कि द्वारका के निवासी सुरंग में प्रवेश करने से डरेंगे, इसलिए उन्होंने उन्हें बाहर रहने के लिए कहा और वे स्वयं कृष्ण जाम्बवान को खोजने के लिए अकेले अंधेरी सुरंग में प्रवेश किया। सुरंग में प्रवेश करने के बाद कृष्ण ने देखा कि स्यमंतक के रूप में जाना जाने वाला बहुमूल्य रत्न कृष्ण के पुत्र को एक खिलौने के रूप में दिया गया था। बच्चे से गहना लेने के लिए कृष्ण उनके पास गए और उनके सामने खड़े हो गए। जब कृष्ण के बच्चे की देखभाल करने वाली नर्स ने कृष्ण को अपने सामने खड़ा देखा तो वह डर गई, यह सोचकर कि वह मूल्यवान स्यमंतक रत्न ले सकता है, और वह डर के मारे जोर से चिल्लाई। नर्स के रोने की आवाज सुनकर जाम्बवान बहुत गुस्से में मौके पर प्रकट हुए। जाम्बवान वास्तव में भगवान कृष्ण का बहुत बड़ा भक्त था, लेकिन क्रोधित होने के कारण वह अपने गुरु को नहीं पहचान सका और उन्हें एक साधारण व्यक्ति माना। यह भगवद गीता के उस कथन को ध्यान में लाता है जिसमें भगवान अर्जुन को आध्यात्मिक मंच पर उठने के लिए क्रोध, लोभ और वासना से मुक्त होने की सलाह देते हैं। काम, क्रोध और लोभ हृदय में समानांतर चलते हैं और आध्यात्मिक पथ पर प्रगति को रोकते हैं। अपने गुरु को न पहचानते हुए जाम्बवान ने उन्हें लड़ने के लिए चुनौती दी। तब कृष्ण और जाम्बवान के बीच एक महान युद्ध हुआ, जिसमें वे दो विरोधी गिद्धों की तरह लड़े।
जब भी खाने योग्य लाश होती है तो गिद्ध अपने शिकार के लिए दिल से लड़ते हैं। कृष्ण और जाम्बवान पहले हथियारों से लड़े, फिर पत्थरों से, फिर बड़े पेड़ों से, फिर आमने सामने। जब तक वे एक दूसरे को अपनी मुट्ठी से मार रहे थे, उनके वार वज्र की तरह थे। प्रत्येक को दूसरे पर विजय की आशा थी, लेकिन लड़ाई 28 दिनों तक जारी रही, दोनों दिन और रात में, बिना रुके। यद्यपि जाम्बवान उस समय का सबसे शक्तिशाली जीव था, व्यवहारिक रूप से उसके शारीरिक अंगों के सभी जोड़ ढीले हो गए थे और उसकी शक्ति व्यवहारिक रूप से शून्य हो गई थी, क्योंकि वह लगातार श्री कृष्ण की मुट्ठी से मारा जाता था। बहुत थका हुआ महसूस करते हुए, पूरे शरीर में पसीने के साथ, जाम्बवान चकित रह गए। कौन था यह प्रतिद्वंदी जो उसके साथ इतना कड़ा संघर्ष कर रहा था? जाम्बवान अपनी अलौकिक शारीरिक शक्ति के बारे में पूरी तरह से जागरूक थे, लेकिन जब उन्हें कृष्ण द्वारा मारा जाने से थकान महसूस हुई, तो वे समझ सकते थे कि कृष्ण कोई और नहीं बल्कि उनके पूज्य भगवान, परम पुरुषोत्तम भगवान थे। भक्तों के लिए इस घटना का विशेष महत्व है। शुरुआत में जाम्बवान कृष्ण को नहीं समझ सके क्योंकि उनकी दृष्टि भौतिक आसक्ति से अस्पष्ट थी। वह अपने लड़के और अत्यंत मूल्यवान स्यामंतक रत्न से जुड़ा हुआ था, जिसे वह कृष्ण के लिए नहीं छोड़ना चाहता था। वास्तव में जब कृष्ण वहां आए तो वे क्रोधित हो गए, यह सोचकर कि कृष्ण गहना लेने आए थे। यह भौतिक स्थिति है, हालांकि कोई शरीर में बहुत मजबूत है, वह उसे कृष्ण को समझने में मदद नहीं कर सकता। खेल के दृष्टिकोण में कृष्ण अपने भक्त के साथ एक नकली लड़ाई में शामिल होना चाहते थे। जैसा कि हमने श्रीमद् भागवतम के पन्नों से अनुभव किया है, भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व में मनुष्य की सभी प्रवृत्तियां और वृत्ति हैं। कभी कभी एक खेल भावना में वह शारीरिक शक्ति का प्रदर्शन करने के लिए लड़ना चाहता है, और जब वह चाहता है तो वह उसे आनंद देने के लिए अपने उपयुक्त भक्तों में से एक का चयन करता है। कृष्ण ने जाम्बवान के साथ नकली युद्ध का यह सुख चाहा। यद्यपि जाम्बवान स्वभाव से भक्त थे, वे नहीं जानते थे कि उनके शरीर के बल से भगवान की सेवा करते समय उनके विरोधी कृष्ण थे। लेकिन जैसे ही कृष्ण युद्ध से प्रसन्न हुए, जाम्बवान तुरंत समझ गए कि उनका विरोधी कोई और नहीं बल्कि स्वयं परमेश्वर हैं। निष्कर्ष यह है कि वे कृष्ण को उनकी सेवा से समझ सकते हैं, क्योंकि कृष्ण कभी कभी युद्ध से भी संतुष्ट होते हैं। जाम्बवान ने इसलिए भगवान से कहा, मेरे प्रिय भगवान, मैं अब समझ सकता हूं कि आप कौन हैं। आप भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व हैं। भगवान विष्णु सभी की ताकत, धन, प्रतिष्ठा, सौंदर्य, ज्ञान और त्याग के स्रोत हैं। इस कथन की पुष्टि वेदांत सूत्र से होती है, जिसमें सर्वोच्च भगवान को हर चीज का स्रोत घोषित किया गया है। जाम्बवान ने भगवान कृष्ण को सर्वोच्च व्यक्तित्व भगवान विष्णु के रूप में पहचाना। मेरे प्रिय भगवान, आप सार्वभौमिक मामलों के निर्माता हैं। यह कथन उस सामान्य व्यक्ति के लिए बहुत शिक्षाप्रद है जो असाधारण मस्तिष्क वाले व्यक्ति की गतिविधियों से चकित है। एक महान वैज्ञानिक के आविष्कारों को देखकर आम आदमी हैरान है, लेकिन जाम्बवान का बयान इस बात की पुष्टि करता है कि भले ही एक वैज्ञानिक कई अद्भुत चीजों का निर्माता हो सकता है, कृष्ण वैज्ञानिक के निर्माता हैं। वह न केवल एक वैज्ञानिक के निर्माता हैं, बल्कि पूरे ब्रह्मांड में लाखों और खरबों के हैं।
जाम्बवान ने आगे कहा, न केवल आप रचनाकारों के निर्माता हैं, बल्कि आप उन भौतिक तत्वों के निर्माता भी हैं जिन्हें तथाकथित रचनाकार हेरफेर करते हैं। वैज्ञानिक भौतिक तत्वों या भौतिक प्रकृति के नियमों का उपयोग कुछ अद्भुत करने के लिए करते हैं, लेकिन वास्तव में ऐसे नियम और तत्व भी कृष्ण की रचना है। यह वास्तविक वैज्ञानिक समझ है। कम बुद्धिमान लोग यह समझने की कोशिश नहीं करते कि वैज्ञानिक का दिमाग किसने बनाया, वे वैज्ञानिक की अद्भुत रचना या आविष्कार को देखकर ही संतुष्ट हो जाते हैं। जाम्बवान ने आगे कहा, मेरे प्रिय भगवान, समय कारक, जो सभी भौतिक तत्वों को जोड़ता है, वह भी आपका प्रतिनिधि है। आप सर्वोच्च समय कारक हैं, जिसमें सारी सृष्टि होती है, बनी रहती है और अंत में नष्ट हो जाती है। और भौतिक तत्वों और समय के कारक से परे जो व्यक्ति सृष्टि के अवयवों और लाभों में हेरफेर करते हैं, वे आपके अभिन्न अंग हैं। इसलिए जीव स्वतंत्र रचनाकार नहीं है। सभी कारकों का सही परिप्रेक्ष्य में अध्ययन करके कोई यह देख सकता है कि आप सर्वोच्च नियंत्रक और हर चीज के स्वामी हैं। मेरे प्रिय भगवान, इसलिए मैं समझ सकता हूं कि आप वही परम पुरुषोत्तम भगवान हैं जिनकी मैं भगवान रामचंद्र के रूप में पूजा करता हूं। मेरे भगवान रामचंद्र समुद्र के ऊपर एक पुल का निर्माण करना चाहते थे, और मैंने व्यक्तिगत रूप से देखा कि मेरे भगवान की दृष्टि से समुद्र कैसे उत्तेजित हो गया। और जब सारा सागर उत्तेजित हो गया, वेल, घड़ियाल और तिमिंगला मछली जैसे जीव सभी परेशान हो गए। समुद्र में तिमिंगला मछली एक घूंट में वेल जैसे बड़े जलीय जीवों को निगल सकती है। इस तरह समुद्र को रास्ता देने के लिए मजबूर होना पड़ा और रामचंद्र को लंका नामक द्वीप को पार करने की अनुमति दी गई। इस द्वीप को अब सीलोन कहा जाता है। भगवान रामचंद्र द्वारा केप कोमोरिन से सीलोन तक समुद्र पर एक पुल का निर्माण अभी भी सभी को ज्ञात है। पुल के निर्माण के बाद रावण के राज्य में आग लग गई थी। रावण के साथ युद्ध के दौरान आपके तीखे बाणों से उसके अंगों के हर हिस्से को टुकड़े टुकड़े कर दिया गया था और उसके सिर पृथ्वी के मुख पर गिर गए थे। अब मैं समझ सकता हूं कि आप मेरे भगवान रामचंद्र के अलावा और कोई नहीं हैं। ऐसी अथाह शक्ति और किसी में नहीं है। मुझे इस प्रकार कोई और नहीं हरा सकता था। जाम्बवान की प्रार्थनाओं और कथनों से भगवान कृष्ण संतुष्ट हुए और जाम्बवान के दर्द को कम करने के लिए उन्होंने जाम्बवान के पूरे शरीर पर अपने हाथ के कमल की हथेली को हल्के से रगड़ना शुरू कर दिया। इस प्रकार जाम्बवान ने तुरंत महान युद्ध की थकान से राहत महसूस की। भगवान कृष्ण ने तब उन्हें राजा जाम्बवान के रूप में संबोधित किया, क्योंकि वह न कि शेर, वास्तव में जंगल के राजा थे। उन्होंने अपने नंगे हाथों से एक शेर को बिना हथियार के मार डाला था। कृष्ण ने जाम्बवान को सूचित किया कि वे स्यामंतक रत्न मांगने आए हैं, क्योंकि जब से यह चुराया गया है तब से कम बुद्धिमानों द्वारा उनका नाम बदनाम किया गया है। कृष्ण ने स्पष्ट रूप से उन्हें सूचित किया कि वे इस मानहानि से मुक्त होने के लिए गहना मांगने आए थे। जाम्बवान ने पूरी स्थिति को समझ लिया और भगवान को संतुष्ट करने के लिए उन्होंने तुरंत न केवल स्यामंतक रत्न बल्कि अपनी बेटी जाम्बवती को, जो विवाह योग्य उम्र की थी, प्रदान की और उसे भगवान कृष्ण को भेंट किया।
जाम्बवती के भगवान कृष्ण के साथ विवाह और स्यामंतक नामक रत्न की डिलीवरी का प्रकरण पर्वत गुफा के भीतर समाप्त हो गया था। यद्यपि कृष्ण और जाम्बवान के बीच लड़ाई 28 दिनों तक चली, द्वारका के निवासियों ने 12 दिनों तक सुरंग के बाहर इंतजार किया और उसके बाद उन्होंने फैसला किया कि कुछ अवांछनीय हुआ होगा। वे निश्चित रूप से समझ नहीं पाए कि वास्तव में क्या हुआ था और बहुत खेद और थके हुए वे द्वारका शहर लौट आए। परिवार के सभी सदस्य अर्थात कृष्ण की माता देवकी, उनके पिता वासुदेव और उनकी मुख्य पत्नी रुक्मिणी, अन्य सभी मित्रों, रिश्तेदारों और महल के निवासियों के साथ जब नागरिक कृष्ण के बिना घर लौट आए तो उन्हें बहुत खेद हुआ। कृष्ण के प्रति अपने स्वाभाविक स्नेह के कारण वे सत्राजीत को बदनाम करने लगे, क्योंकि वह कृष्ण के गायब होने का कारण थे। वे कृष्ण की वापसी के लिए प्रार्थना करते हुए देवी चंद्रभागा की पूजा करने गए। द्वारका के नागरिकों की प्रार्थना से देवी संतुष्ट हुई और उन्होंने तुरंत उन्हें अपना आशीर्वाद दिया। साथ ही कृष्ण अपनी नई पत्नी जाम्बवती के साथ दृश्य पर प्रकट हुए और द्वारका के सभी निवासी और कृष्ण के रिश्तेदार हर्षित हो गए। द्वारका के निवासी उतने ही हर्षित थे जैसे कोई किसी प्रिय रिश्तेदार को मृतकों में से वापस प्राप्त कर रहा हो। उन्होंने निष्कर्ष निकाला था कि लड़ाई के कारण कृष्ण को बड़ी मुश्किलों में डाल दिया गया था, इसलिए वे उसकी वापसी को लेकर लगभग निराश हो गए थे। लेकिन जब उन्होंने देखा कि कृष्ण वास्तव में अकेले नहीं बल्कि एक नई पत्नी जाम्बवती के साथ लौटे हैं, उन्होंने तुरंत उत्सव का एक समारोह किया। राजा उग्रसेन ने तब सभी महत्वपूर्ण राजाओं और प्रमुखों की एक बैठक बुलाई। उन्होंने सत्राजीत को भी आमंत्रित किया और पूरी सभा के सामने कृष्ण ने जाम्बवान से गहना की बरामदगी की घटना के बारे में बताया। कृष्ण बहुमूल्य रत्न राजा सत्राजीत को लौटाना चाहते थे। सत्राजीत हालांकि शर्मिंदा थे क्योंकि उन्होंने अनावश्यक रूप से कृष्ण को बदनाम किया था। उसने अपने हाथ में गहना स्वीकार कर लिया, लेकिन वह चुप रहा, अपना सिर नीचे झुकाया और राजाओं और प्रमुखों की सभा में बिना कुछ कहे वह गहना लेकर घर लौट आया। तब उन्होंने सोचा कि कैसे वे कृष्ण को बदनाम करके किए गए घृणित कार्य से खुद को मुक्त कर सकते हैं। वे जानते थे कि उन्होंने कृष्ण को बहुत बुरी तरह से नाराज किया था और उन्हें एक उपचारात्मक उपाय खोजना था ताकि कृष्ण फिर से उनसे प्रसन्न हों। राजा सत्राजीत उस चिंता से राहत पाने के लिए उत्सुक थे जो उन्होंने एक भौतिक वस्तु, विशेष रूप से स्यामंतक रत्न के प्रति आकर्षित होने के कारण मूर्खता से उत्पन्न की थी। वास्तव में कृष्ण के खिलाफ किए गए अपराध से पीड़ित वे ईमानदारी से इसे सुधारना चाहते थे। भीतर से कृष्ण ने उन्हें अच्छी बुद्धि दी और सत्राजीत ने कृष्ण को रत्न और उनकी सुंदर बेटी सत्यभामा दोनों को सौंपने का फैसला किया। स्थिति को कम करने के लिए कोई विकल्प नहीं था और इसलिए उन्होंने कृष्ण और उनकी बेटी के विवाह समारोह की व्यवस्था की। उन्होंने रत्न और अपनी पुत्री दोनों को परम पुरुषोत्तम भगवान को दान में दिया। सत्यभामा इतनी सुंदर और योग्य थी कि सत्राजीत कई राजकुमारों द्वारा उसका हाथ मांगने के बावजूद एक उपयुक्त दामाद की तलाश में थी। कृष्ण की कृपा से उन्होंने अपनी बेटी को उन्हें सौंपने का फैसला किया। भगवान कृष्ण ने सत्रजीत से प्रसन्न होकर उन्हें सूचित किया कि उन्हें स्यामंतक रत्न की कोई आवश्यकता नहीं है। उन्होंने कहा, इसे मंदिर में रहने देना बेहतर है जैसा आपने इसे रखा है। उन्होंने कहा, और हम में से हर एक को गहना से लाभ मिलेगा।
द्वारका शहर में रत्न की उपस्थिति के कारण महामारी या अत्यधिक गर्मी और ठंड से उत्पन्न कोई और अकाल या अशांति नहीं होगी। इस प्रकार कृष्ण के 56वें अध्याय का भक्तिवेदांत तात्पर्य समाप्त होता है। स्यामंतक गहना की कहानी।